मदिरुदेश के इंदौर शहर में रमजान महा के पाक महा के 30 दिनों के रोजदारों ने ईद की खुशी अपनों के बीच घर में रहकर मनाई मुस्लिम सहित अन्य समाज जनों ने एक दूसरे को ऑनलाइन बढ़ाई देते हुए रोजदारों ने कोरोना महा मारी जल्द से जल्द खतम हो इसके लिए मननत की गई इन दौर में सभी तुहार बड़े ही हर्शुला से मनाय जाते हैं जिहां लेकिन पिछले वर्ष के तरह इस वर्ष भी कोरोना की दूसरी लहर के चलते हैं तुहार पी के नज़द आ रहे हैं इसी कड़ी में रमसान की पाक महा के 30 दिनों तक रोजा रखने के बाद एदी पर मुस्लिम समाच जनों ने कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए घरों में ही इबादत कर कोरोना महामारी को समाप्त करने के लिए दूआ मांगी है तो वहीं अन्य परीजनों से मेल मुलाकात नहीं होने के चलते केवल उनसे ओनलाइन मुलाकात कर एक दूसरे को शुपकामना दी जा रही है और जल्दी मुलाकात और ओनलाइन ही खैरियर भी पूछी जा रही है सबसे पहले तो तमाम हिंदुस्तानियों को मैं इद की बदाई देता हूं और साथी साथ सबसे पहले मैं दूआ करता हूं कि अल्ला इस मुल्क से इस दुनिया से जो वबा जो बीमारी कोरोना के नाम साही है वो बिलकुल हट जाए और वो तभी अटेगी जब आप हम लोग सब साथ मिलकर इसका सामना करेंगे एक दूसरे से सोशल डिस्टेंसिंग का और साथी साथ जो हमें प्रिकॉशन्स बताए गए है उसको अगर हम फॉलो करेंगे तभी हम इससे लड़ पाएंगे अभी जिस तरह से हमने पिछले साल इद मनाई दूरियां बनाकर हमने इद मनाई इसी साल उसी तरह से हम दूरियां बनाकर इद मना रहे हैं कॉरोना का सेकंड फेस आया है अभी हमारे बुजर्गों के साथ साथ टीनेजर जवान भी इसमें इंकलूड हुए हैं और मैं अल्ला से प्रे करता हूँ कि जो थर्ड वेविस कॉरोना की आने वाली है हमारे आने वाली नसलें जो हमारे बच्चे हैं अल्ला उनके इफाज़त फर्माए और मुल्क में जहां भी परिशानी आ रही है सरकार से भी निवेदन है और आम जनता से भी निवेदन है कि जितना हो सके आपस में सब एक दूसरे को सपोर्ट करें दूरी बना कर रखें और जो भी गाइडलाइन से उसे फॉलो करें इस बार घर में किस तरह से इद की नमाद है देखिए इद का असल मकसद है आपस में खुशी एक साथ मनाना हम लोगों ने अपने अपने घरों में आपस में मिलकर तो इद मना ली लेकिन वीडियो कॉलिंग के तरू और फोन कॉल्स के तरू जितने भी रिष्टदार्स हैं दोस्त हैं मिलने वाले हैं उन सब को कॉल करके अपनी वधाईयां दी और साथी साथ प्रेकॉशन्स के लिए हमने रिक्वेस्ट की है कि आप एद तब ही मनाए जब दूरी रखें मेरा नाम अब्दुलमाजीद है जुनारे साल है इन दोर से एद के त्योहार को लेकर बच्चे बुज़र्ग जवानों में खासा उत्साहा देखा जाता है लेकिन इस बार भी कोरोना के कारण बच्चों में त्योहार को लेकर माई उसी साफ तौर पर देखने को मिली बच्चों का कहना था कि पहले त्योहार पर हम एक दूसरे के घर जाकर एदी की मुबारका बात दिया करते थे और मेल मिलाब कर तिहार को बड़े ही हर्शला से मनाया जाता था लेकिन इस वर्ष हम कहीं पर भी नहीं जा रही है और केवल घर में ही रहकत इस तिहार की खुशियां एक दूसरे को दे रही है कि रही है कि अपने कपड़े निया रहे हैं और काई जा नहीं रहे हैं हम लोग अधूर मिले नहीं जा रहे हम कई क्या दुआ करें मालिक से ये को लोना महारी विमारी जल्ड से जल्ड खतम आपका नाम बता आए सब्सक्राइब करें और इवादत करी मालिक का नाम लिया वस करोना गाइडलाइन के रहा है वह घर में मतलब आना यह ना सबका बंच था इंदुस्तान के इंदुस्तान के अंदर इस उद्देश से अपना यह चल रहा है अब्दुल राइस